नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आइए बात करते हैं आज वियोजन अभिक्रिया के बारे में। जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, वियोजन का अर्थ होता है टूटना। तो इस अभिक्रिया में एक एकल अभिकारक टूटकर दो या दो से अधिक उत्पाद बनाता है, यानी अभिकारक जो होगा वो एक होगा और जो उत्पाद बनेंगे उसमें वो दो या दो से अधिक उत्पाद प्राप्त होंगे, तब इस अभिक्रिया को हम वियोजन अभिक्रिया कहेंगे। ए जो है वो कोई एक अभिकारक है, वो बी और सी में टूट जाता है, तो ये वियोजन अभिक्रिया का एक उदाहरण हो गया। आइए बात करते हैं सबसे पहले इसके प्रकारों के बारे में, और उसमें सबसे पहला है उष्मीय वियोजन या उष्मीय अपघटन अभिक्रिया। अपघटन भी कहिए, एक ही बात है। तो ऊष्मा के द्वारा यदि किसी पदार्थ का अपघटन हो जाता है तो उसको कहते हैं उष्मीय वियोजन अभिक्रिया या उष्मीय अपघटन अभिक्रिया। आइए बात करते हैं इसके उदाहरणों के बारे में। तो कौन-कौन से उदाहरण हैं इसके, देखिए। फेरस सल्फेट है। फेरस सल्फेट को हमने ऊष्मा दी या इसको गर्म किया, तो जैसे ही फेरस सल्फेट को हम गर्म करते हैं तो F E two O three, जिसको हम फेरिक ऑक्साइड कहते हैं, और सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड प्राप्त होता है। फेरस सल्फेट जो होता है वो हरा रंग का होता है, लेकिन जैसे ही ऊष्मा से अभिक्रिया करता है वो टूट जाता है और उसका रंग हो जाता है भूरा और लाल, क्योंकि उसमें से सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस बाहर निकल जाती है। तो यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि एक अभिकारक जो है वो ऊष्मा के कारण टूट रहा है और दो या दो से अधिक उत्पाद बना रहा है। तो यहाँ पर ये उदाहरण होता है एक ऊष्मीय अपघटन अभिक्रिया का। दूसरी बात करें तो दूसरी अभिक्रिया हमारे पास में है कैल्शियम कार्बोनेट। देखिए कैल्शियम कार्बोनेट जो होता है वो चूना पत्थर होता है, ऐसा पत्थर जिससे चूना बनता है तो उसे कहा जाता है चूना पत्थर। और यहाँ पर जैसे इसको ऊष्मा दी जाती है तो ऊष्मा देने पर यह कैल्शियम ऑक्साइड और कैल्शियम कार-, डाई, कार्बन डाइऑक्साइड में टूट जाता है। यानी एक तो बनता है कैल्शियम ऑक्साइड जिसको कहते हैं बिना बूझा चूना, और एक दूसरा बनता है सी ओ टू गैस। ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि कैल्शियम कार्बोनेट एक एकल उत्पाद होता है जो ऊष्मा के कारण दो उत्पादों में टूट जाता है। तो ये भी एक वियोजन अभिक्रिया या अपघटन अभिक्रिया का उदाहरण है। तो यहाँ पर ये हमने पढ़ा ऊष्मीय अपघटन अभिक्रिया के प्रकार। आइए बात करते हैं विद्युत वियोजन, अर्थात क्या कोई पदार्थ विद्युत द्वारा भी टूट सकता है? जी हाँ, बिल्कुल। विद्युत वियोजन का अर्थ होता है विद्युत धारा द्वारा होने वाला वियोजन, यानी विद्युत धारा प्रवाहित करने पर कोई पदार्थ टूट जाता है तो उस अभिक्रिया को कहा जाता है विद्युत धारा द्वारा वियोजन। देखिए जल है एच टू ओ जो कि लिक्विड है, जैसे ही जल के अंदर विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो यह हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में टूट जाता है। तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, एक पदार्थ दो पदार्थों में टूट गया।
तो इसे हम वियोजन अभिक्रिया कहेंगे। लेकिन ये घटना विद्युत धारा के कारण हुई है, इसलिए इसको कहेंगे विद्युत धारा द्वारा अपघटन या विद्युतीय अपघटन। इसके लिए प्रयोग है जो एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट भी है। क्या प्रयोग है, इस प्रयोग के बारे में देखते हैं। देखिए, इस प्रयोग में क्या होता है, एक प्लास्टिक का मग होता है, उसके अंदर हम पानी भर लेते हैं और दो इलेक्ट्रोड लगा देते हैं जिनको कहा जाता है ग्रेफाइट रोड। ग्रेफाइट रोडों को बैटरी से जोड़ देते हैं जो कि छः वोल्ट की बैटरी लगी हुई है। एनोड जो इसका प्लस होता है, कैथोड जो इसका माइनस होता है। जैसे ही इसमें विद्युत धारा स्विच से यहाँ पे स्विच ऑन करके विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो हम देखते हैं यहाँ से बुलबुले निकलते हैं। ठीक है, यहाँ से बुलबुले निकलते हैं यानी पानी का वियोजन हो रहा है। ये बुलबुले किस चीज़ के हैं? देखिए, जो एनोड है वहाँ पर ऑक्सीजन के बुलबुले निकलते हैं और जो कैथोड है वहाँ पर हाइड्रोजन के बुलबुले निकलते हैं। तो यहाँ हम क्या देख पा रहे हैं इस प्रयोग में कि जल जो है वो विद्युत धारा द्वारा हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में टूट जाता है। तो ये भी एक वियोजन अभिक्रिया का उदाहरण होता है। तो ये प्रयोग एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। I hope जितना भी काम कराया जाता है आप अपनी फेयर कॉपी में अच्छी हैंडराइटिंग में काम करते होंगे, क्योंकि सारा एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।